सवा सो करोड हिंदुस्तानियों के साथ साथ पूरी दुनिया के स्पेस एंTHUZIAST की भी सासे इस वक तटकी हुई है हर कोई नर्विस है कि रस्या के लूना के फियल हो जाने के बाद हिंदुस्तान की जो खोशिश है जो हिंदुस्तान का Mission Moon 3 है वो किस तरह से Soft Landing वो भी दक्षणी धूरूप पर करने में कामियाब होगा की नहीं और क्या महत्मून है वो 20 मिनिट और पिछली गलतियों से क्या कुछ सीखेंगे और रश्या के इस कुलाप्स के बाद ये जो लूना के कुलाप्स के बाद क्या कुछ साफधानिया हिंदुस्तान के विग्यानिक बढ़तेंगे इन तमाम चीज़ों को समझने के लिए हमारे अगे बढ़े उससे पहले चंद्रियान 3 की खासियत हम बता दें इस पूरे उसकी LVM3, M4 रॉकेट चंद्रियान जो है हिंदुस्तान का चंद्रियान 2 मिशन के फेल होने के बाद रिकॉर्ड टाइम में बिना किसी विदेशी मदद के ये पूरा का पूरा मिशन जो है वो तयार किया गया है मिशन सेफली लॉंच हो चुका है और जो एक एक करके जो तमाम प्रक्रियाई की महीने भर की वो खत्म हो चुकी है 23 अगस शाम 6 बजे के बाद ये किसी भी वक्त जो है वो सॉफ्ट लैंडिंग करेगा इंजन जो था और सी 25 हाई थ्रस्ट क्राइजनिक अपर स्टेज जो थी इस तरह से किस तरह के फ्यूल के साथ यह उपर भेजा गया ठीक समझ रहे हैं श्रागुन जी में बिलकुल तो यह जो हमारा रॉकेट है पहले इसको जी एस लवी बोलते थे तो तब वो काफी भारी होता था है इस बार हमने क्या किया है हमने लवी म 3 मार्क 4 यूस किया है जो एक बहुत इसका कोई भी मिशन फेल नहीं हुआ है तो आ कि जो 20 मुश्र क्रूशिल होने वाले हैं उस वक्त इस वाले प्रक्रिया है तो जर्रांव में बता सकें शगुन जी जैसे कि हमारे सुम चीया जी ने बोला है कि यह लास्च की मिन चांडियान 5 मpes सबस्क्राइब करें जो हमारा फिर सकते हैं कि किए कैइन कि आप कुल यह मॉड्यूल से अलग हो गया लैंडर अब यह लैंडर धीरे धीरे जब 25 किलो मीटर के हाइट पर ऑल्टीटूट पर पहुँच जाएगा तो यह थ्रस्टर्स ओन होंगे इसके दीरे धीरे और वह स्पीड कम करेंगे यानि की 1.68 किलो मेटर लेस देन 2 किलो मेटर 1.68 किलो मेट ना के बराबर हो पिछली गलती से हमने सीखा है पिछली बार तेज था बहुत तो हम क्राश हो गए हम हमारे कंट्रोल नहीं कर पाए इंजिन इसलिए तो यानि कि जैसे एक बार फिर से हमें एक बार यह ग्राफिक्स चलाएंगे हम चाहेंगे कि हमारी PCI टीम जो एक बार फ आपने आप इसमें सोलर पैनल अक्टिवेट हो जाएंगे जो सूर्य की रोशनी से चार्ज होकर अपना काम शुरू कर देंगे जैसे ही यह निकलेगा लैंडर से बार इसमें कठनाई क्या आएगी इसमें कठनाई यह आ सकती है सबसे पहली तो सॉफ्ट लैंडिंग है दू करेंगे स्पीड कम करने के लिए ठीके वह अंतिम फाइरी होगए भी डीबूस्ट सेकेंड डीबूस्ट हो चुका है जो हमारा कल हुआ है सोरी आज हुआ है सुबह डीबूस्टिंग खतम हो गई सेकेंड जो फाइनल थी अब यह थ्रस्टर्स और उन होके इसकी स्पीड कम करेंगे और ये soft landing करेगा 6 बजे के 4 मिनट का हमें समय दिया है इस रोल है फिर जब ये soft landing कर देगा 6 बच कर 4-7 मिनट पर 100 मीटर की दूरी पर soft landing होगी और इसमें challenge क्या सकता है कि जब land करता है तो बहुत सारा dust निकलेगा चांद की सता इसे तो वो camera पर आ सकता है उसको उसका भूल जो है तो फिर उसको क्या करेंगे तो इसमें हमने दो engines लगा रखे हैं और camera को हमने क्या किया है कि इस बार sensors बहुत सारे हैं तो sensor अगर हमें ऐसा लग रहा है कि lunar terrain जो है बहुत ज्यादा हिली है या ऐसा कुछ भी है कि बहुत बड़ा गढ़ा है तो हम उसको उसी वक्त जो समें sensor लगा है जिसको हम lunar Doppler velocity meter बोलते हैं वो क्या वो पूरा scan करेंगा जब पहुचने वाला होगा जरी लैंडिंग से पहले हैं कि हम safe land कर रहे हैं कि नहीं तो जैसे कि उन्होंने बोला है कि अगर वो धूल भी जम जाती है तो भी इस बार हमने प्रेस मीडिया में बोला है कि वो चीज इतना बड़ा challenge इस बार हम नहीं consider करें हमारे लिए safe landing ज्यादा ज़रूरी है अच्छा पिछली गलतियों से हमने क्या सीख और यह safe landing इतनी important क्यों है मतलब क्या फाइदा होता है safe landing का soft landing जिसे हम कह रहें अभी तक तो soft landing का फाइदा यही है कि पहली बात हो हम पूरे विश्व में भारत का ये एक capability या भारत की एक दिखा पाएंगे कि भारत इस काबिल है technology हम प्रदर्शित कर पाएंगे क्योंकि soft landing सिर्फ हम से पहले तीन कंट्रीज ने की है और क्योंकि चांद का atmosphere इतना पतला है जो इसका वाईू मंडल हो इतना पतला है कि कोई भी चीज जब चान्द के पास जा रही होती तो उसकी स्पीड अपने आप कम नहीं होती है फ्रिक्शन से क्या होता है स्पीड कम हो जाती जब वाईू मंडल होता है तो चांद का इतना पतला है कि स्पीड अपने आप कम नहीं हो पाएगी तो इसलिए हमारी technology से ही हम वह स्पीड कम करेंगे और हमने चंद्रयान 2 की गलतियों से क बोली कि नंगल एक जबता क्या मफ़ैं हो सकता है यह भी इस बार इंटेड्यूस किया है तो और वह अपने का थो भी-अपने करने के लिए की हमने फिर्ज चाशा टरी कर थी क्या कि थी वह 18 मेप के प्रसुड थी तो दो से जाधा round 6 9.5 रई resource code देखितहै कि क्या है कि तक भी जा सकते हमने expand कि अपनी fuel बढ़ाया है हमने अपनी capacity बढ़ाई है velocity हम 3 meter per second भी है अगर तो वो control कर लेगा याई अगर speed कम भी नहीं वी तो भी हम manage कर लेंगे अगर legs हमने strong दी है तो tilt नहीं होगा तेड़ा नहीं होगा और अगर वो भी तेड़ा तो 90 degree turn हो जाएगा कैसे वो sensors हाँ वो इस बार sensor लगाए गए है कि reorient कर सकता आपने आपको क्राश लेंडिंग होने के चांसे बहुत ही बहुत ही मतलब आप 0% मानिये बिल्कुल बहुत कम होगी और इतने सारे भारतियों की और तमाम स्पेस रिसर्च में दल्चस्पी रखने वाले साइंटिस्स और विज्ञानिकों की भी होंगी शगुल हम यह भी समझना चाहते हैं कि यहां पर हमें बताइए कि प्रोपरिशन यह जो सारी चीज़े हम जो कहते हैं एक आम आदमी अगर ही समझना चाहे कि चांद की सत्य पर यह उतर गया हमारा प्रग्यान रोवर जो है इसके बाद यह करेगा क्या जी तो इस मिशन से चंद्रियान जो हमने सोचा था जो विजन था उसका विजन यही है कि पहली बात हम पर जो उसका आदेल कॉंपजिशन है मतलब जो एलिमेंट्स पाय जाते हैं यहीं है जी हाइड्रोजन ऑक्सीजन तो इससे क्या होगा हम फ्यूचर के लिए मतलब जैसे मानी जा में हाइड्रोजन मिलता यह ऑक्सीजन मिलता तो हम भारत पे सरी एंडिया में यह अपने यह जो है हम यह कह रहे हैं चंदरमा की दुरूफ की सत्वर पर तापमान का अध्यन भी हम करेंगे इससे इससे भी फायदा मिलेगा हमें और हम एक और बहुत एहम चीज इसे करने वाले हैं कि इसमें जो प्रज्ञान है वहां के इमपोर्टेंट केमिकल जैसे कि मैंने बताई तो और करेंगा, यह सिर्फ वहां की सीजमी कि भोज पानी के खार हैं, पानी के फॉप में ना मिले, यह सखता है अगला सकता है क्या हो सकता हमें अलग अलग composition मिले, तो यह सिर्फ वहां की केमिकल अनालिसिस तो करेगा ही जूसरी चीज वहां की सीजमिक अक्टिविटी मतलब वहां का मून का क्रस्ट अंदर तक जाके उसकी स्टडीज करें तो उम्मीद यही है कि इस बार पुरानी गलतियों से सीखा है और पुरानी जो दिक्कत यह थी सैंटिफिकली उन्हें भी इडवांस और प्रोग्रेसिव तो उनका लूना फेल हो गया क्या वज़े रही उसके और उससे भी क्या भी हमने विग्यानिकों ने लास्ट मिनिट कुछ सीखा होगा कुछ चेंजिस के होंगे आप कोई चेंज नहीं हो सकता जो हो गया देखे उनकी हाँ आपने बिलकुल स आपने साथ रेस नहीं है तो वह भारत को क्या है इस दो को क्या है कि हुमानिटी के लिए उसको अच्छा था लूना अगर फेल क्यों हुआ मतलब हमें डर लगता है ना कि ठीक है वह हमसे एडवांस है हमसे ज्याद आदूनिक था उसकी स्पीड हमसे बाद में लाँच कि अ और यह की गलट हुआ मतला मन में आ जा यह जोता है कि बही क्यूं फेल हो गया जी तो ब learner क्या हुआ कि अभी जब वह उनकी नंदिंग थी बंदे को तो इन्होंने क्या किया जैसे ही उनकी प्री रांडिंग ऑर्डिट अल्याफिकल और वुट में एंड़ कर ने जा रहा थ तो वहां पे सही, मतलब कैलकुलेशन मैच नहीं हो रही थी, जो कैमरा देख रहा था और उसके अंदर फीड़ था पहले से, कि आपको यहां पे लैंड होना है, इस क्रेटर पे, वो दोनों आकडे मैच नहीं हो रहे थे, तो हमने वो स्टेज क्रॉस कर ली कि नहीं है, अगर गी तो हमारी क्या की एकर चूके है, जो का मारे हमें का इमेजे आए है, तो हम्हाँ कारीब लूहरी कॉलिटी की इमेजे मोंू हो यह हम कायी जा स्टेज की यहां करेंगे अभी हम नहीं क्रॉस कर चुके हैं तो हमारी भी वो क्रूशल स्टेज बाकी है तो हमें क्या करना अभी अभी जैसे हम 100 km की रेंज पे हैं हमें धीरे-धीरे करना है 25 km पर तो वो पूरा अनलिसिस कर रहा है अभी चल रहा है लेकिन तब ही शुरू होगा जब हम वो हाइट अचीव कर लेंगे तो उससे पहले हम कुछ नहीं कह सकते हैं तो लूना कहां पर जा कि अटका जब उसे वो हाइट अचीव करनी थी तब लूना हां जी लूना अटका है जो उसकी एक पहले की ऑर्बिट थी जस्ट एक आप कह सकते हो प्री लैंडिंग अलेप्टिकल ओर्बिट जस्ट लैंड करने से पहले एक और उस पर आटक गया जाके वो हम उस पर कपुछेंगे हम उस पर पहुचेंगे 23rd को ही पहुचेंगे हमारा कुरूशल त तो तमाम दुआएं विज्ञानिकों के एफर्ट्स और तमाम तक्नीक जो हमने विश्ली गलतियों से सीखिया है उसका हमने इस्तमाल किया है सही दिशा में तो उमीद है विश्वास है कि हम कामियाब होंगे आप शगुण जी हमारे साथ आई आपको बहुत बहुत शुक्र कर द सकते हैं